तो नियुक्त आपको यह मेरे फ्रेंड का जो बाइक है मैं उसको दिखाने लाया हूँ तो चलिए मैं दिखाता हूँ क्या-क्या-क्या इस्ने मौडिफिकेशिं किया वह आप सुनिए इसी तो गाइस मेरा नाम उमंग है और मैंने मेरा स्प्रेंडर स्प्लेंडर प्लस modification किया है तो मैंने most of वो सब गरबे किया है लेकिन थोड़ा सा काम मैंने aftermarket कर लौए है स्टोड़ा साका में आफटर मार्केट कर वहा है तो ङाई यहां पर देख सकते हो यह बिजिए यह च्छिवह और वगा है तो इसका कोस्ट आप बाटा सकते हैं और वो यह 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 और इसका आया था मेरे को 40 रूपीज उनली तो गाइस यहां पर स्पेंडर की टेंक के उपर लव यू मॉम डड़ लिखाया तो यह कितनी कोस्ट में पढ़ा आपको यह मेरे को बाई 50 रूपीज का पढ़ा है और यह भी अच्छा लग रहा है और यहां पर स्पेंड़ किंग लिख्यों और ने आता अड़ा यह सेवंते फाइउ और पर यहां पर भी मैंने यहां लिखवा है और उस साइड भी ऐसा ही किंग लिखवा है तो इसका मेरे को 50 रूपीस का कॉस्ट आया था दोनों साइड का मिला कि 100 रूपीस तक का आ गया था तो गाइस यहां पर बैक लाइट पर बहुत ही अच्छा जोकर का जो अभी ट्रेंडिंग में जोकर तो उसका जो टैटू लगा तो वह किसने में पड़ा को यह बाइ मेरे को 50 रूपीस का पड़ा है और वह जो बाइट है उन्होंने यह तीन साइड भी ब्लैक कर दिये तो उसके वज़े से इसका लूग जो रात में आता है ना बहुत कमाल का आता है अब देखो मैं आपको यह चालू करके दिखा तो कै सलग्रेब देखो कर जब लूग आ रहा है और आतमत आप सूची सकते हो कैसा लूग आता है बहुत जोदा लूगा तो अब तो रई तो गाइस यहां पर के टीएम का इंडिकेटर इन्होंने लगवाया है तो यह भी अच्छा है प्राइस कितनी है आप बढ़ा सकते हो भी इसका मेरे को टूएटी रूपीज चारों के हो गए और फिटिंग का साथ मैं मेरे को साड़ी तीन सों में पढ़ा है सब यह भी रात में गजब लूग देता है आप देख सकते हो यहां पर बहुत ही अच्छा है यह देखो काईस यह मैंने एलोजन बलब लगा है लेकिन यह वाइट और यल्लो का मिक्स है तो यह जब रात निकलता है बहुत दूर तक जाता ही है और यहां पर एक छोटी सी यहां आउन के ट। कि अवे की आचे झाल